नमस्कार शिक्षारतियों NIS के स्टूडियो में आपका पुना स्वागत है मैं डॉक्टर प्रतिभा शर्मा आज आपसे जिस विशेव पर चर्चा करने जा रही हूँ वे है उच्छ प्रात्मे किस तर पर भुगोल शिक्षन भुगोल शिक्षन को समझने से पहले हम ये देखें कि इसके मुख्य विंदू क्या है हमारी वारता के मुख्य विंदू है भुगोल का महत एवं पाठिक्रम में उसका क्या इस्थान है उच्च प्रात्मिक स्तर पर भुगोल शिक्षन के क्या उदेश है पाठिक्रम निर्मार के क्या सिध्धान्त होते हैं किन शिक्षण विधियों का और प्रविधियों का शिक्षक प्रयोग करता है या कर सकता है भुगोल शिक्षण की विशिष्ट शिक्षण विधिया कौन सी होती है भूगोल शिक्षक के क्या गुण और योग्यता होती है भूगोल शिक्षण के लिए प्रयोग की जा सकने वाली शिक्षण सामगरी कौन सी होती है एक भूगोल का क्ष कैसा होना चाहिए, उसकी प्रयोगशाला कैसी होनी चाहिए संग्रहले कैसा होना चाहिए उसका पुस्तकाले कैसा होना चाहिए और पाठ योजना निर्माण में किन चीजों का समावेश करना चाहिए साथ ही संशेप में हम यह भी चानेंगे कि भूकोल शिक्षन में मूल्यांकन किस प्रकार होता है दोस्तों भुकोल शिक्षन भुकोल विशय से सम्मन देते हैं भुकोल मानविकी और विज्ञान के बीच सेतु का काम करता है भुकोली ज्यान के बीना वर्तमान संसार की समस्याओं को समझना बहुत कठिन हो जाएगा इसलिए भुकोल बहुत महत्वपूर्ण है ये विश्य ऐसा है जो मनुष्य के प्राकर्तिक वातावरण का अध्यन उसके सामाजिक एवं सांसरतिक संदर में करता है उसको समझने में साहिता करता है संसार के विभिन संस्कृतियों को समझने में साहिता करता है इस विशे से प्राप्त ज्ञान का अध्यान बिना भोगौलिक ज्ञान के इतिहास का अध्यान भी निर्जीव और अरुचिकर हो जाएगा इसलिए भुकोल बहुत महत्पोर्ण है हमारी बहुत सारी मानवी समस्याओं की जणे प्रत्वी के धरातल से जोड़ी हुई है कहा था एक पार कि भुकोल मानवता का अधार है मानवता की शिक्षा के बढ़ते हुए प्रभाव को पूर्ण करने में भुगोल सबसी बड़ा साहयक है एक विद्वान हुए है प्रोफेसर आटवुट उन्होंने भी कहा था कि भुगोल के अतिरिक्त प्रात्मिक स्कूल के पाठिक्रम में ऐसा कोई भी विशय नहीं है जो स्वभाविक रूप से आज की विश्व समस्याओं पर प्रकाश डाल सके दोस्तों अब हमको ये समझना होगा कि उच्च प्रात्मिक स्तर पर भुगोल शिक्षन का उद्देश क्या है इसके प्रमुक उद्देश है पूर्व प्रात्मिक स्तर पर प्राप्त भोगलिक ज्यान को व्यवस्थित और संगठित करना अर्थात जो पहले की कक्षाओं में भुगोल से संब्दित ज्यान बालक ने प्राप्त किया है उसको पुना व्यवस्थित और पुना संगठित किया जाए और उसमें विस्तार किया जाए इसके साथी इसका उदेश है भोगलिक नीयंत्रण कार और कारन संब्द के ज्यान का विस्तार करना कोई घटना घटित होई, क्यों होई, उसका क्या कारन था इसके बारे में जानना विशेश उपसे भुगोल के संदर में, धरातल के संदर में क्यों नदियों में बाढ़ाती है, क्यों पहार तूटते है इनके क्या कारण है, इस प्रकार से जो भुगोली घटना है उनमें कारे और कारण संबंद को देखना और उनके बारे में छात्रों को बताना भूगोल शिक्षण के माध्यम से अध्यापक का उद्देश बालकों की विभिन मानसिक शक्तियों जिग्यासा, कल्पना, इस्वरण, तर्क शक्ति इत्यादी का विकास करना भी होता है साथ ही विभिन भूगोलिक प्रदेशों में पाई जाने वाली विशिष्टताओं को समझाना और उनके द्वारा मानव जीवन की विभिन परिस्थितियों के प्रती बालकों के मन में सहन भूती का विकास करना भी भूगोल शिक्षण का उद्देश होता है उच्छ प्रात्मी किस्तर पर भूगोल विशे के पाठिक्रम निर्माण के क्या सिधानत होने चाहिए जब एक भूगोल विशे का उच्छ प्रात्मी किस्तर पर पाठिक्रम निर्मित किया जाए तो किन चीजों का ध्यान रखा जाना चाहिए पहली बात शिक्षण अदेश्यों की पूर्टी का सिध्धान जो शिक्षण उदेश बनाए गए हैं चाहें वो सामान्य हों या विशिष्टों उनकी पूर्टी अवश्य होनी चाहिए ऐसी पाठ्थेवस्तो और पाठ्थ क्रियाएं उसमें रखी जानी चाहिए जीविका अर्जन का सिध्धान भुकोल विशय बालकों को इस प्रकार ज्ञान से सम्रद कर दे कोशलों से सम्रद कर दे कि वह इस विशय के ज्ञान के साथ अपनी जीविका का अर्जन भी कर सकें इसके अत्रिक्त तीसरस जो महत्पूर सिध्धान थै वे है अर्जित ज्यान के हस्तान तरण का सिध्धान बालक अगली पीडि को वो ज्यान दे सकें इस प्रकार से पाठ्थ वस्तू रखी जानी चाहिए सामाजिक विकास का सिध्धान जो विशेवस्तू बालक पढ़ रहे हैं वे बालकों को सामाजिक कौशलों से भी युक्त कर सके साथ ही अवकाश के सदूपयोग का सिद्धान भुगोल विशे में जो पाठे सामगरी रखी जाए वो इस प्रकार संयोजित की जाए कि बालक अवकाश के समय उसका उपयोग करें और लाभान वित हों पाठेवस्तू रखते समय पाठिक्रम का निर्मान करते समय यह भी ध्यान रखा जाना चाहिए कि बालकों की वयक्तिक विशेश्टाएं कि स्रकार की हैं प्रथक प्रथक योग्यता वाले रुची वाले बालकों के लिए वयक्तिक भिणता के आवसर मिलने ही चाहिए पाठिक्रम का निर्मान करते समय बालकों की वयक्तिक भिणता को भी ध्यान में रखा जाना चाहिए बालक विभिन योगताओं के, रुचियों के, अभीवित्यों के होते हैं तो पाठिवस्तु का संयोजन करते समय या पाठिक्रियाओं का संयोजन करते समय इस तर्थे को अवर्शे ध्यान में रखा जाना चाहिए संबद्धता का सिद्धान एक विशय का दूसरे विशय से किस प्रकार से संबंध हो या एक पाठिवस्तु की एक एकाई का दूसरी काई से किस प्रकार से संबंध हो यह भी ध्यान रखा जाना चाहिए तो वो कोरिलेटेड होनी चाहिए क्रियात्मक्ता का सिध्धान जो भी पढ़ाया जाए उसमें क्रियाएं अवश्य होनी चाहिए उनका संयोजन अवश्य होना चाहिए क्योंकि करके बालक जादा अच्छे से सीखते हैं व्यापक्ता का सिध्धान और बोधगम्यता का सिध्धान अगर पाठिवस्तु बोधगम में नहीं है तो पाठिक्रम अपना प्रभाव पूर्ण करने में या अपने उद्देश की पूर्ती करने में सक्षम नहीं होगा लचीलेपन का सिध्धान पाठिक्रम में इतना लचीलापन होना चाहिए कि परिस्तिती के अनुसार अध्यापक उसमें परिवर्तन कर सके और जो अंतिम सिध्धान थै वो है भावा आत्मा के एकता का सिध्धान छात्रों की भावनाओं को भावा वृत्तियों को पाठिक्रम के माध्यम से विक्सित किया जा सके यह उसमें ध्यान रखा जाना चाहिए अब हम बात करेंगे कि उच्छ प्रात्मी किस तर पर भुगोल विशे की प्रमुक शिक्षन विधिया क्या होती है शिक्षार्तियों अनेक विधियों का प्रयोग भुगोल शिक्षण में किया जा सकता है भुगोल विशे अपने आप में वर्लनात्मक है तो यहां वर्लन विधी का प्रयोग किया जा सकता है निरीक्षण विधी का प्रयोग किया जा सकता है इसके साथ साथ तुलना विधी, प्रोजेक्ट विधी, कहानी कथन विधी, निरीक्षित अध्यापन विधी और निर्देशित अध्यन विधी का विप्रेक्या जा सकता है। निर्देशित अध्यापन विधी का तात्पर यानी सुपरवाइजड टीचिंग मेथट का तात्पर यह है कि छात्र अध्यापक के निरीक्षण में ये कारे करते हैं। स्वयम करते हैं। कहानी कतन भुकोल शिक्षन की एक बहुत रोचक विधी है। सुदूर प्रदेशों की बहुत सारी तत्यों का वर्णन कहानी के माध्यम से किया जा सकता है। और ये छात्रों के लिए बहुत वोधगम में भी होता है। इसके अत्रिक विचार विमर्ष विधी, आगमन और निगमन विधी, समस्य समाधान विधी, कोपरेट्टिव लर्निंग मैथ़ड यानि सहगामी अध्यन विधी और प्रयोगशाला विधी कभी प्रयोग भुगोल शिक्षन के लिए किया जा सकता है। सहगामी अध्यन विधी में छात्र, टीम बनाकर, अलग-अलग प्रकार की टीम बनाकर, अलग-अलग उद्देशियों के साथ, एक साथ मिल कर अध्यन करते हैं। प्रयोक्षाला विधी में छात्र भुगोल की प्रयोक्षाला में बैट कर वहाँ पर कारे करते हैं, सीखते हैं, निरीक्षन करते हैं और प्रयोक भी कर सकते हैं। कुछ विशिष्ट शिक्षण विधियां हैं जो भुगोल के शिक्षण को विशिष्ट बनाती हैं। जैसे एक विधी है संकेंद्री विधी यानि कंसेंट्रिक मैथड। संकेंद्री विधी में पाथवस्तु को इस प्रकार से प्रस्तुत किया जाता है कि विद्यार्थी पहले अपने घर के बारे में, फिर अपने शहर के बारे में, जिला के बारे में, तहसील के बारे में, रा संकेंद्रित किया जाता है प्रादेशिक विधी भुगोल विशय की एक विशिष्ट शिक्षन विधी है भुगोल की अध्यन सामगरी को 18 प्रादेशिक शेत्रों में बाटा गया है यह प्रादेशिक या प्रदेश जलवायू या वनस्पति या अन्य आधारों पर बटे हु भुगोल शिक्षन की एक महत पूर्ण विधी है प्रदर्शन सह वियाख्यान विधी यानि डिमोंस्ठरेशन कम लेक्चर मैठोड इसमें अध्यापक वियाख्यान के सास्त प्रदर्शन यानि दिमोंस्ठरेट भी करता जाता है इससे पाट प्रोचक भी होता है और प्रश्नोत्तर प्रविधी, आलोचना प्रविधी, प्रदत्य कारे विधी और प्रदर्शन विधी प्रश्नोत्तर के माध्यम से वो अपने पाट में छात्रों की सक्रीता को बना सकता है आलोचना विदी में अध्यापक किसी विशय पर, किसी विशय वस्तू पर छात्रों के विचारों को प्रकट करने के लिए कहता है उसके गुण और दोश को बताने के लिए कहता है और इस प्रकार निशकश पर पहुँचा जाता है असाइनमेंट कक्षा का भी हो सकता है, घर के लिए भी हो सकता है और इस प्रकार इसमें असाइनमेंट दे कर बच्चों को स्वयम करके सीखने का अबसर दिया जाता है प्रदर्शन प्रविधी का प्रयोग अध्यापक अन्य विधियों के साथ कर सकता है भूगोल शिक्षक में कुछ विशिष्ट गुण होने चाहिए उसकी योग्यता का पैमाना है एक अच्छा भूगोल विशे का शिक्षक वही है जिसे भूगोल विशे का और उसकी पाठी वस्तु का पूल्ण ज्यान हो और आधनिक ज्यान से विव परिपूर्ण हो उसको केवल विशे वस्तु का ही ज्यान ना हो बलकि आधनिक भूगोल शिक्षन विधियों का भी ज्यान हो उसको बाल मनोवी ज्यान का ज्यान हो पाठीकरन के सभी विशियों के साथ क्या सम्मंध है और किस प्रकार से उन संबंधों को विक्सित किया जाता है इसका भी ग्यान हो उसके अंदर तीव्र निरीक्षन शक्ती होनी चाहिए क्योंकि वह एक भुवोल वेत्ता होता है उसे भ्रहमन निरीक्षन करके बहुत सारी भोगौलिक इस्थितियों के बारे में तत्यों के बारे में अपने छात्रों को बताना होता है उसमें नेत्रत्यों का गुण होना चाहिए साथ ही अपने छात्रों को पत्प्रदर्शित कर सके ऐसी भी शमता होनी चाहिए यही नहीं अध्यापक में भुगौल के अध्यापक में मौडल, मानचित्र और भोगोलिक चित्र बनाने में दक्षता होनी चाहिए उसकी भोगोलिक वस्तों के संग्रहे में रुची होनी चाहिए साथ ही देशाटन के प्रती उसमें प्रेम होना चाहिए और रुची होनी चाहिए तबी वे अपने विद्यार्थियों को देशाटन के लिए प्रेरित कर सकता है और उनमें रुची जागरत कर सकता है भुगोल विशेक के शिक्षण के लिए शिक्षण को अनिक प्रकार की सहेक सामगरी का प्रयोग करना होता है विशेश रूप से उच्च प्रात्मिक स्तर पर शिक्षण अनिक प्रकार की परंपरागत यानि ट्रेडीशनल और नवाचारिक सामगरी यानि इनोवेटिव माटीरियल्स का यूज़ कर सकता है बहुत सारी द्रव्य श्रव्य और द्रश श्रव्य सामगरी का प्रयोग कर सकता है परंपरागत सामगरी के अंतरगत मान चित्र, गलोब, चित्र, श्यामपट, रेखा चित्र, पाठ्थि पुस्तक के साथ साथ बहुत सारी विधियां या बहुत सारी अन्यद्रिष्टान को भी प्रयोग कर सकता है परंपरागत सामगरी को प्रयोग करने से अध्यापक को यह लाब होता है या यह इसका गुण होता है कि यह सरलता से उपलब्ध हो जाते हैं लेकिन इसमें एक कमी भी है कि ये परंपरागत सामगरी प्राया अरुचिकर होती है छात्र रुची नहीं ले पाते और छात्रों के अवधान को बहुत देर तक रोक्स पाने में ये असमर्थ होती है इनोवेटिव मटीरियल यानी नवाचारिक सामगरी के अंतरगत वे समस्प्रकार की सामगरी शामिल होती है जिसका निर्माण किसी आधनिक तक्नीकी एवं कौशल के अधार पर होता है इसमें समस्प्रकार की प्रक्षेपन सामगरियां, वेज्ञानिक तरीके से संग्रहित या प्राप्त नमूने, पिक्चर्स, टेलिविजन, सिनेमा, सेक्षिक रेडियो, कम्प्यूटर, प्रोजेक्टर, वाइड बोर्ट, इत्यादी बहुत सारी सामगरी नहित होती है नवचारिक सामगरी का इस्तेमाल करने का यह लाव होता है कि अधिगं की द्रिष्टी से यह अधिक प्रभापूर्ण होती है लेकिन इसके अंदर यह कमी है या इसके साथ यह कमी है कि यह खर्चिली होती है और प्राया विद्यालियों में उपलब्ध भी नहीं होती भूगोल विशय ऐसा विशय है जो प्रयोग शाला के बिना नहीं पढ़ाया जा सकता यह एक प्राक्टिकल बेश सब्जेक्ट है प्रमुक्षिक्षा शासी ऐसी बर्नार्ड ने कहा था कि भूगोल अध्यापन के लिए एक प्रिथकक्ष का होना उतना ही वांचित है जितना की भूगोल अध्यापन के लिए भूगोल का खशनिवार है क्यूंकि इसमें अनीक प्रकार के साधनों का प्रियोग किया जाता है उन साधनों को उसमें रखना अनिवार होता है यह प्रायोगी कारी के लिए अनिवार है मान चित्र के अंकन के लिए आवश्यक सामगरी को हम बार-बार इधर उदर नहीं कर सकते हैं इसलिए अनिवार है और प्रयोक्षाला छात्रों के मन में भुगोल विशे के प्रती रुची और प्रेढ़ना जागरत करने के लिए आवश्यक है यह प्रयोक्षाला कम से कम 40-30 फिट के आकार की हो सकती है जिसमें कम से कम 30 विद्यार्थी बैटे रह सकें इसमें इस्टोर, डाक रूम, मॉडल्स, प्रोजेक्टर, बैरोमीटर, रोलर बोर्ड इत्यादी रखे जा सकते हैं अर्था समस्त आवश्यक सामगरी इसमें होनी चाहिए, इसके त्रिक्त भुकोल विशे में संग्राले भी होना चाहिए, विद्यालियों में, संग्राले, वोर्शिश की जाए कि संग्राले हो, जहां पर प्राचीन और दुरलब सामगरीयों को रखा जा सके, सुरक्षिध जहां भुगोल संबंदी समस्ते पाट्टि पुस्तके हों, पत्र पत्रिकाए हों, अभ्यास पुस्तिकाए हों, जिनका प्रयोग बालक अपने एकक्षा और ग्रहकारी को पूरा करने के लिए कर सके, साती समय का सदुपयों करने के लिए भी कर सके, मुल्यांकन के संधर में यदि हम बात करें, तो उच्छ प्रात्मिक इस्तर पर अध्यापक द्वारा सतत मुल्यांकन किया जाना आवश्यक है, ताकि वे विद्यार्थियों के अधिगम की गति और इस्तर से परिचित होता रहे, मुल्यांकन के लिए अध्यापक पाठ के आकार के अनुसार दैनिक, सा इसी के साथ दोस्तों, मैं प्रतिभाश शर्मा आपसे विदा लेती हूँ, आशा है कि ये चर्चा आपके पार्टिक्रम की द्रिष्टी से आपके लिए उपयोगी सिद्ध होगी, धन्यवाद